जैसा कि आप जानते हैं कि 23 सितंबर 2020 को DRDO ने इंडिया में बनी एक नई laser guided anti tank missile को Arjun tank से सक्सेसफुली फायर किया, जिससे इंडिया में बने Arjun tank की पावर और बढ़ गई है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अर्जुन एक ऐसा tank है जिसे डिस्ट्रॉय करना दुश्मन के लिए मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। और अर्जुन फैमिली में एक नहीं बल्कि तीन tank हैं जो कि एक दूसरे से बिल्कुल अलग दिखते हैं। आज के इस Guarding India वीडियो में हम इस नई एंटी tank मिसाइल और Arjun tank की सभी इंपॉर्टेंट कैपेबिलिटीज के बारे में विस्तार में बताएंगे। बट उससे पहले जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन वाले आइकन को दबा दीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। Arjun tank इंडिया में बना एक third generation main battle tank यानी MBT है, जिसे DRDO ने बनाया है। इस tank का डेवलपमेंट लगभग 35 साल तक चलने के कारण कई लोग अर्जुन को एक अच्छा tank नहीं मानते, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि Arjun tank को दुनिया के अच्छे tanks में से एक माना जाता है। Arjun tank को पाकिस्तानी बॉर्डर के लिए स्पेशली बनाया गया था और इसे Israeli Defence experts ने Desert Ferrari भी कहा है। Arjun tank का नाम महाभारत के सबसे बड़े धनुर्धर यानी आर्चर महान अर्जुन के नाम पर रखा गया है और ये tanks अर्जुन की तरह बहुत ही एक्यूरेट फायर करते हैं। Arjun tank के बारे में बात करने से पहले मैं ये बता देना चाहूंगा कि Arjun tank के तीन वेरिएंट हैं। Number one, base line Arjun tank, जिसे हम arjun mark 1 भी कहते हैं। Number two, arjun mark 1A, जो कि arjun mark 1 का इम्प्रूव्ड वर्जन है। और फाइनली नंबर थ्री, सबसे नया arjun mark 2 tank. हम इस वीडियो में तीनों वेरिएंट्स की कैपेबिलिटीज को बहुत ही सिंपल भाषा में समझेंगे। सबसे पहले बात करते हैं arjun mark 1 की। arjun mark 1 को आप इसकी बॉक्स जैसी डिजाइन से पहचान सकते हैं। Arjun tank को बनाते टाइम DRDO ने प्रोटेक्शन को सबसे ऊपर माना था और इसीलिए बेसलाइन arjun mark 1, जो कि अर्जुन फैमिली का पहला tank है, की प्रोटेक्शन दुनिया के बाकी टैंकों से काफी अच्छी है। Arjun tank के turret और सामने का हिस्सा Kanchan modular composite armour से बना है। Kanchan armour में composite पैनल्स को rolled homogeneous armour RHA के बीच लगाया गया है, जिससे ये स्टील से भी ज्यादा मजबूत है। इनफैक्ट Arjun tank की प्रोटेक्शन कैपेबिलिटीज Indian Army के T-72 अजय और T-90 भीष्म tank से कहीं ज्यादा है और कोई भी एंटी tank राउंड अर्जुन के आर्मर को पेनिट्रेट नहीं कर सकती है। Arjun tank के आर्मर की मजबूती को आप इस बात से समझ सकते हैं कि Arjun tank की trials के दौरान Arjun tank पर T-72 अजय tank ने point-blank range यानी बिल्कुल पास से फायर किया था, लेकिन इसके बाद भी Arjun tank को कोई डैमेज नहीं हुई थी, जिससे Indian Army बहुत surprised हुई थी। arjun mark 1 tank में एक 120 mm राइफल्ड गन लगाई गई है, जो कि सभी टाइप के एंटी tank राउंड्स जैसे HE, HEAT और HESH rounds को फायर कर सकती है। अर्जुन के सभी राउंड्स की रेंज लगभग दो किलोमीटर से ज़्यादा है। अब तक अर्जुन के सबसे खतरनाक weapons APFSDS rounds थे। ये राउंड्स अपनी काइनेटिक एनर्जी से ही किसी भी tank को डिस्ट्रॉय कर देते हैं। 23 सितंबर 2020 को Arjun tank ने अपने बैरल से एक laser guided anti tank missile successfully fire की और इस टेस्ट के बाद अर्जुन फैमिली का कोई भी tank अपनी मेन गन से ही एंटी tank मिसाइल लॉन्च कर सकता है। इस मिसाइल का नाम सेमी एक्टिव मिशन होमिंग यानी सैमहो है। इस मिसाइल की रेंज चार किलोमीटर है और इसमें एक tandem charge high explosive anti tank warhead लगा होता है, जो कि दुनिया के किसी भी मॉडर्न tank के एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर को आसानी से डिस्ट्रॉय कर सकता है। इसके अलावा सैमहो मिसाइल ज़मीन के पास उड़ते हुए हेलीकॉप्टर्स और दुश्मन के बंकर्स को इजीली डिस्ट्रॉय कर सकती है। सैमहो को एक बहुत ही एडवांस मिसाइल है और एक लेजर गाइडेड मिसाइल होने के कारण इसका निशाना बहुत ही एक्यूरेट होगा। इसलिए सैमहो मिसाइल के लगने के बाद इंडिया के Arjun tank की पावर काफ़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि अब ये चार किलोमीटर दूर से ही पाकिस्तानी और चाइनीज़ tank को डिस्ट्रॉय कर सकता है। DRDO इस मिसाइल की रेंज को पाँच किलोमीटर तक बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। arjun mark वन tank में 120 mm गन और मिसाइल के अलावा हेलीकॉप्टर्स को टारगेट करने के लिए एक 12.7 mm एंटी एयरक्राफ्ट मशीन गन और दुश्मन के सोल्जर्स को टारगेट करने के लिए एक 7.62 mm कोएक्सियल मशीन गन भी लगाई गई है। इन सभी एडवांस वेपन को चलाने के लिए Arjun tank में एक computer based fire control system लगाया गया है, जिसे इंडिया और इसराइल ने मिलकर बनाया है। इस फायर कंट्रोल सिस्टम की एक्यूरेसी और हिट प्रोबेबिलिटी 90 परसेंट से भी ज़्यादा है। अर्जुन में भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बीईएल की बनी कंबाइंड डे साइट और फ्रांस के बने थर्मल इमेजर लगे हैं, जिससे Arjun tank दिन और रात दोनों में अपने टारगेट को ढूंढ के उसे डिस्ट्रॉय कर सकता है। Arjun tank का इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम बहुत एडवांस है और इसमें कई पावरफुल कंप्यूटर्स लगाए गए हैं, जिससे अर्जुन बहुत सारे ऐसे काम कर सकता है जो कि टी नाइनटी भीष्म tank भी नहीं कर सकते। Arjun tank में जीपीएस बेस्ड नेविगेशन सिस्टम्स लगे हैं। Arjun tank में इसराइल के बनाए हुए एडवांस फ्रीक्वेंसी हॉपिंग रेडियोज लगाए गए हैं, जिससे ये बाकी Arjun tank से बातचीत कर सके। अब मैं आपको बताऊँगा arjun mark वन tank की एक ऐसी एडवांटेज जो कि अर्जुन को एक बहुत ही खतरनाक शिकारी बनाती है। Arjun tank में DRDO और इसराइल के बनाए हुए एक बैटलफील्ड मैनेजमेंट सिस्टम यानी बीएमएस लगा है, जो कि सभी Arjun tanks को आपस में कनेक्टेड रखता है। इस सिस्टम के चलते कई अर्जुन एक साथ काम कर सकते हैं और दुश्मन के tanks को इजीली एम्बुश कर सकते हैं। arjun mark वन tank में एक 1400 हॉर्स पावर का वाटर कूल्ड इंजन लगा है, जो कि इसे 70 किलोमीटर पर आवर की स्पीड देता है। आप ये जान के सरप्राइज़ होंगे कि अपनी एडवांस डिज़ाइन के चलते 60 टन से भी ज़्यादा वेट होने के बाद भी Arjun tank का ग्राउंड प्रेशर तिरालीस टन के T-72 tank से कम है। अब बात करते हैं arjun mark one A tank की, जो कि अर्जुन फैमिली का दूसरा tank है। इसे आप इसके सामने लगे एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर यानी ई आर ए पैनल्स जो कि इसके सामने और साइड्स का आधा हिस्सा कवर करते हैं, से आसानी से देख सकते हैं। Arjun mark one A tank में DRDO के बनाए हुए एक्सप्लोजिव रिएक्टिव आर्मर यानी ई आर ए प्लेट्स लगाई गई हैं, जिससे आप वीडियो में क्लियरली देख सकते हैं। इन ई आर ए पैनल्स का वेट अप्रॉक्स डेढ़ टन होता है, जो कि Arjun mark one A tank को सामने और साइड से प्रोटेक्शन देता है। इसके अलावा Arjun mark one A tank में tank के ट्रैक्स के ऊपर एडिशनल प्रोटेक्शन लगाई गई है, जो कि टी नाइनटी tanks में भी नहीं है। Arjun tank में यूएस का बना हुआ डेढ़ टन का ट्रैक विड्थ माइन प्लाउ लगाया गया है, जो कि अर्जुन मार्क वन ए को दुश्मन के किसी भी माइन फ़ील्ड को क्रॉस करने की कैपेबिलिटी देता है, जो कि वीडियो में क्लियरली विजिबल है। Arjun mark one A tank में एल्बिट सिस्टम का बना हुआ वेक्ट्रॉनिक सूट लगा है, जिससे अर्जुन टारगेट्स को बहुत तेज़ी से देख सकता है। Arjun tank के वेक्ट्रॉनिक सूट के दो पार्ट्स होते हैं। पहला advance laser warning and counter measure system, जिसे हम अल्वॉक्स भी कहते हैं, और दूसरा commanders open architecture panoramic sight यानी C O A P S COAPS. Vectronic suite के पहले पार्ट यानी अल्वॉक्स में चार E L W S laser warning system लगे होते हैं, जो कि किसी भी लेजर या इंफ्रारेड बीम जो कि एनिमी मिसाइल और tank यूज़ करते हैं को इमीडिएटली डिटेक्ट कर लेते हैं और तुरंत ही Arjun tank के कमांडर को ऑडियो और विजुअल वार्निंग के साथ ये इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कर देते हैं कि tank को कौन से एनिमी किस पोजीशन से या tank किस डायरेक्शन से टारगेट कर रहा है। E L W S system एक बहुत ही मज़बूत सिस्टम है और इस पर दुश्मन की फायरिंग का कोई असर नहीं पड़ता। ई एल डब्ल्यू एस के अलावा अल्वाक्स में एक दुश्मन के वेपन की लेजर को रोकने के लिए एक I R jammer और दो eight launcher aerosol smoke screening system दिए गए हैं, जो कि Arjun tank के सामने एक धुएँ की ऐसी थिक लेयर बना देते हैं जिसे दुश्मन की लेजर नहीं पार कर पाती और दुश्मन की लेजर Arjun tank तक नहीं पहुंचेगी तो उसकी एंटी tank मिसाइल जो कि लेजर गाइडेड होती है Arjun tank को टारगेट नहीं कर सकती। Arjun tank के वेक्ट्रॉनिक सूट का दूसरा इंपॉर्टेंट हिस्सा है commanders open architecture panoramic sight यानी कोप्स। ये एक डुअल एक्सेस में स्टेबलाइज्ड की हुई रिमोट ऑपरेटेड पेरिस्कोप सिस्टम है, जिसे अर्जुन मार्क वन ए के कमांडर यूज़ करते हैं। कोप्स में French Sagem Metis STD thermal imager लगाया गया है, जिससे Arjun tank के कमांडर दिन रात या खराब मौसम यानी सभी तरह के वेदर कंडीशन में टारगेट को इजीली देख सकते हैं। और गनर के लिए इसमें फ्रांस की बनी कैथरीन एफसी थर्मल इमेजर लगाया गया है। कोप्स में एक integrated laser target tracker LTT लगा होता है, जो कि Arjun tank के बैरल से फायर होने वाली लेजर गाइडेड एंटी tank और एंटी हेलीकॉप्टर मिसाइल को गाइड करता है। अर्जुन मार्क वन ए में DRDO और स्वीडन के बैराकुडा कंपनी का बनाया हुआ मोबाइल कैमोफ्लाज सिस्टम है, जो कि Arjun tank के राडार, इंफ्रारेड और सभी तरह के सिग्नेचर्स को बहुत कम कर देता है, जिससे दुश्मन के tanks इसे नहीं देख पाएँगे। आने वाले समय में Arjun mark one A tank के लिए Indian Army ने साप के L E D S one fifty active self protection system, जिसे लैंड इलेक्ट्रॉनिक डिफेंस सिस्टम भी कहते हैं, को चुना है।
ये एक्टिव प्रोटेक्शन सिस्टम दुश्मन के tank से आने वाले एंटी tank राउंड्स को अपने tank में हिट करने से पहले ही खत्म कर देता है, जो कि तुम शेर तो मैं सवा शेर की सार्थकता को सिद्ध करती है। इन्हीं इंप्रूवमेंट्स के चलते अर्जुन मार्क वन ए का वेट अर्जुन मार्क वन के बासठ टन वेट से बढ़कर सड़सठ टन हो गया है। इसी बढ़े हुए वेट के चलते अर्जुन मार्क वन ए के हाइड्रोन्यूमैटिक सस्पेंशन सिस्टम को रीडिजाइन करके 70 टन कैपेसिटी का बनाया गया है। इस वेट के चलते अर्जुन मार्क वन ए की स्पीड कम होकर 58.5 किलोमीटर पर आवर हो गई है। वहीं इसके पहले के वर्जन यानी अर्जुन मार्क वन की स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर थी। लेकिन आपको ये जान के सरप्राइज होगा कि पांच टन वेट ज्यादा होने के बाद भी अर्जुन मार्क वन ए का एक्सेलरेशन यानी जीरो से मैक्सिमम स्पीड पहुंचने की कैपेबिलिटी अर्जुन मार्क वन से अच्छी है और इसीलिए Indian army Arjun mark one A tank से बहुत इंप्रेस हुई है। Arjun mark one A tank में अर्जुन मार्क वन tank के कंपैरिजन में बहत्तर इंप्रूवमेंट्स हैं, जिसमें से चौदह मेजर कैपेबिलिटी अपग्रेड्स हैं। Arjun mark one A tank को Indian Army में 2019 में काफी टेस्ट के बाद पास किया है और 118 Arjun mark one A tanks का ऑर्डर भी दिया है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि हैवी व्हीकल फैक्ट्री जो कि अवधि तमिलनाडु में है, एक साल में लगभग 30 Arjun mark one A tank produce करती है और अर्जुन मार्क वन ए का ऑर्डर 2024 से 2025 तक कंप्लीट होने की उम्मीद है। अब बात करते हैं अर्जुन tank के तीसरे वेरिएंट की, जिसे अर्जुन मार्क टू कहा जाएगा। ये tank Arjun mark one A tank से भी ज्यादा एडवांस है और इसे आप वीडियो में इसकी डिजाइन से देख सकते हैं। दिखने में अर्जुन मार्क वन ए और अर्जुन मार्क टू में एक बड़ा डिफरेंस है इसकी साइड प्रोफाइल, जहां अर्जुन मार्क वन ए के turret में ई आर ए पैनल्स सिर्फ आधी दूरी तक हैं, वहीं अर्जुन टू का turret पूरी तरह से रिडिजाइन किया गया है। अर्जुन मार्क टू की बात शुरू करने से पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि Arjun mark two, Arjun mark one और अर्जुन मार्क वन ए से भी ज्यादा एडवांस है। अर्जुन मार्क टू tank पर DRDO अभी रिसर्च कर रहा है और जो भी नई टेक्नोलॉजी Indian Army बता रही है वो इसमें लगाई जा रही है। अर्जुन मार्क टू के प्रोटोटाइप्स को 2014 के डिफेंस एक्सपो में दिखाया गया था। Actually Arjun mark one A को बनाने के बाद Indian Army और DRDO ने यह जान लिया कि लगभग सड़सठ टन वाला Arjun mark one A tank बहुत भारी है और इसीलिए Indian Army ने DRDO को अर्जुन tank को रीडिजाइन करने को बोला ताकि नए अर्जुन tanks का वेट कम हो। इसके बाद DRDO ने अर्जुन के Kanchan मॉड्यूलर आर्मर का नया version Kanchan mark two develop किया, जो कि बहुत हल्का और ज्यादा मजबूत है। Kanchan टू आर्मर की वजह से अर्जुन मार्क टू tank का वेट लगभग 55 से 60 टन हो गया है, लेकिन इतना वेट कम होने के बाद भी अर्जुन मार्क टू का प्रोटेक्शन किसी भी अर्जुन वेरिएंट से ज़्यादा है। अर्जुन मार्क टू में प्रोटेक्शन बढ़ाने के लिए इसके आगे लाइट वेट ERA panels लगे हैं और इसमें अर्जुन मार्क वन ए में लगे सभी सिस्टम के एडवांस वेरिएंट्स को यूज़ किया गया है। अर्जुन मार्क टू की गन काफ़ी इंप्रूव्ड है और ये सभी तरह की एंटी tank और एंटी हेलीकॉप्टर मिसाइल जैसे कि सैमो मिसाइल जिसके बारे में आपको बताया गया है, को आसानी से अपने बैरल से फायर कर सकेगा। मिसाइल फायरिंग कैपेबिलिटी के अलावा अर्जुन मार्क टू इंडिया में बना APAM राउंड यूज़ कर सकता है, जिससे ये दुश्मन के सैनिकों और एंटी tank स्क्वाड्स जो कि मिसाइल्स और आरपीजी यूज़ करते हैं, को इजीली मार सकेगा। अर्जुन मार्क टू में यूएस का बना हुआ 1500 हॉर्स पावर वाला Q S K thirty eight E S M five hundred engine लगाया गया है, जिससे ये बैटलफील्ड में बहुत ही फास्ट होगा और इसकी स्पीड 72 किलोमीटर पर आवर होगी, जो कि T90 भीष्म टैंक से भी ज़्यादा है। इसके साथ ही अर्जुन मार्क टू में एक नया सस्पेंशन सिस्टम लगाया गया है, जो कि टैंक के अंदर बैठे जवानों को कंफर्ट बढ़ा देता है, जिससे वो बैटलफील्ड में और भी इफ़ेक्टिव होते हैं। अर्जुन मार्क टू में अर्जुन मार्क वन ए से advance Israeli integrated battle management system यानी कि बीएमएस लगाया गया है, जो कि सभी अर्जुन tanks को आपस में कनेक्टेड रखता है। इस सिस्टम के चलते कई अर्जुन मार्क टू tanks और अर्जुन के अलग अलग वेरिएंट्स के tanks एक साथ काम कर सकते हैं और दुश्मन के tanks को एम्बुश कर सकते हैं। अर्जुन मार्क टू की कैपेबिलिटी से इंप्रेस होकर जनवरी 2020 में आर्मी चीफ मनोज मुकुंद नरवणे ने बताया था कि Arjun mark two tank Indian army की सारी ऑपरेशनल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करते हैं और इसे जल्द ही आर्मी में शामिल किया जाएगा। अपनी ऐसी ही कैपेबिलिटीज और एडवांस सिस्टम के चलते एक अर्जुन मार्क टू टैंक की कॉस्ट लगभग चौंतीस करोड़ रुपए होती है। लेकिन इस कॉस्ट पर भी अर्जुन मार्क टू अपने बराबर के कैपेबिलिटी वाले दुनिया के और tanks जैसे कि US M1 Abram tank और ब्रिटिश चैलेंजर टैंक के कंपैरिजन में काफ़ी सस्ता है। आखिर में टीम Guarding India की तरफ़ से मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अर्जुन टैंक आज दुनिया के सबसे अच्छे टैंकों में से एक है और pakistan और चीन के पास अर्जुन टैंक का कोई भी जवाब नहीं है। अभी Indian Army ने ऑलरेडी 124 मार्क वन टैंक और 118 Arjun mark one A tanks का ऑर्डर दिया है। इसके अलावा Indian Army अप्रॉक्स 500 अर्जुन मार्क टू tanks का ऑर्डर देने की प्लानिंग कर रही है। टीम Guarding India इस बात के लिए फुली कॉन्फिडेंट है कि वॉर में अर्जुन टैंक के तीनों ही वेरिएंट्स किसी भी पाकिस्तानी टैंक को आसानी से डिस्ट्रॉय कर देंगे और कम नंबर्स में होने के बाद भी पाकिस्तानी और चाइनीज़ के किसी भी अटैक को रोक देंगे। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर हम एंड करते हैं और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना और अपने मित्रों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में और हाँ, सब्सक्राइब के बाद घंटी के ऑप्शन आ रहा होगा, उसको दबा दीजिएगा। जय हिंद।